यह जब देखता हूँ ना लोगों को मंदिरों में, बज्जित में, गुर्द्वारे में या चर्च में कहीं पर भी पता है लोग क्या मंग रहे हैं कि हे बगवान हमारी जिन्दगी में सुक शांती बनी रहे हमारी जिन्दगी में कोई प्रॉब्लम्स ना आए हमारा अच्छा टाइम चलता रहे, बुरा टाइम कभी ना आए यही चीज़े मांगते हम लेकिन हम लोग इस बात को समझ नहीं पा रहे हम देख नहीं पा रहे कि हमारी जिन्दगी की जितनी भी मुश्किले हैं, उसकी जड़ी यही है कि हम मुश्किले नहीं चाहते हम उन मुश्किलों को फेस नहीं कर रहे हैं हम उन मुश्किलों से डर रहे हैं हो क्या रहा है कि हम मांग रहे हैं कि हमारा टाइम अच्छा चलता रहे हमारे घर में सुख शांती बनी रहे किसी की health की कोई problem ना हो लक्षमी भी आती रहे जाए नहीं यही सब चीज़े हो रही है कि सब कुछ ठीक ठाक रहे क्या यह possible है पुछले हजारों सालों में लाखों सालों में करोणों सालों में मुझे एक भी इंसान ऐसा दिखा दो जिसकी जिन्दगी में सुख तो आए हो लेकिन दुख ना आया जिसको health से related कोई problems ना आया जिसका time हमेशा अच्छा ही चला हो जिसका time कभी खराब ना आया जो पैदा तो हुआ हो लेकिन कभी मरा ना या उसके घर में कोई ना मरा है कोई एक की ऐसा इंसान है तो ये क्या है ये thinking reality से बिल्कुल अलग है ये बिल्कुल ऐसा है जैसा कि आप भगवान के सामने जाकर करके मांग रहे हो हे भगवान मुझे दिन अच्छा लगता है रात ना हो दिन तो रहे लेकिन रात ना रहे सुख तो हो दुख ना हो ये माग रहे है पॉसिबल है अपने ध्यान को बार बार कहीं और ले करके जाओगे distractions की वैसे आप distract नहीं होगे खुद आप अपने mind को distract करोगे ताकि उस torture को सेना ना पढ़े उस mental pain को सेना ना पढ़े वो ना करना पड़े जो हम नहीं करना चाहते हैं जो हमारा मन नहीं है लेकिन reality क्या है एक तरफ दर्द है एक तरफ मजा है तो हमारा mind किसको चूछ करेगा मजे को चूछ करेगा दर्द को छोड़ेगा लेकिन जो आपकी जिल्दगी बनेगी एक तबी फ्यूचर बनेगा वो बनेगा दर्द को सह सह कर दो ओ पे लो गेल और इस पेजिक से चीज समझनी है जो भी इंसान इस दुनिया में कुछ भी कर रहा है चाहिऑ ब Panel हो एऑ वो कोई भी हो वो क्यों कर रहे है वो क्यों कर रहे है पतते है और दूसरी चीज़ वो कर रहा है अपने पेन को अवाइड करने के लिए जिन चीज़ों में दर्द होता है कि किसी तरह से वो दर्द ना सहना पड़े मज़ा आता है एक पूरा पूरा जाल है इस जाल को काटना है किसी तरीके से जाल में से निकलना है एक भूल कुलईया है अब तर्व हो रहे हो जो आपके लिए अच्छा नहीं है करना वो चाहिए जो अच्छा है लेकिन उस पे मजा नहीं है और जो अच्छा नहीं है मजा सब उसी में है कि दुनियाबाद में बदलेगी, पहले आपकी जिन्दगी बदलेगी, सबसे भ cleaner कि दुनिया को आप तब तक नहीं बदल सकते, जब तक खुद नहीं बदलेगी एक बार अंदर ये पनाभ विया ना, मुझे भी कुछ ऐसा करना है कुछ लोग ही मेरे को देख करके इंस्पायर हो कुछ करना है ऐसी थोड़ी आया और चलागे है क्या है कुछ करना है the more you do it the more you will get energy to make the impossible possible कौन रोक रहा है आपको खुल करके आगे आने से कौन रोक रहा है कोई नहीं आप खुद आपके खुद के अंदर का ये डर आपको आज़रा ने से रोक आए आपकी unrealistic expectations आपकी जिन्दगी की सारी की सारी problem की जड़ है तो अगर इस जाल को काटना है इससे बार इकलना है तो उसका क्या रास्ता है बहुत असाथ बहुत असाथ अगर आप करना चाहूंगा अगर आप मुझसे पूछें कि मैं उससे क्या मांगता है तो वैसे तो कुछ भी नहीं मांगता अने कि नगर मांगना पड़ जाए आप लोगी कहने वर क्योंगे तो नजा करके मंदिर में या कहीं पर अभी गुद्वाने में जाने कि उससे मांगूगा कि ये भगवान तुने मुझे जितना दर्द देना है दे पूरे दिल से मांगूगा तिखाने के लिए नहीं बोलने के लिए नहीं अपने अंदर से आत्मा से मांगूगा कि तुने मुझे जितना दर्द देना है दे जितने दुख देने है दे जितनी मुश्किले देनी है दे लेकिन इसके साथ साथ में उस दर्द को सेहने की ताकत है कि मैं डर करके भागू नहीं कहीं जा करके बिल में छुपू नहीं एक चुहे की तरह हम क्या करते हैं जब अपने लिए सब कुछ अच्छा अच्छा मांगते हैं पता हैं हम क्या कर रहे हैं रियालेटी को नहीं देख रहे हैं क्या कर सकते हो अपने आपको स्ट्रॉंग बना सकते हो यह डर गर के भिल में छुट सकते हो मैंने क्या चूज किया स्ट्रॉंग बनाना है दे दे जितना दर्द देना है इस पूरी दुनिया का दर्द देना है दे दे साथ में शक्ती दे दियो ताकत दे दियो उस दर्द को सहने की सहूंगा ना क्या दिक्तत है तू है न मेरे साथ इसको इस वास बोलते है